नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी को सरकार बनाने का मिला न्योता। जी हां, महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी को सरकार बनाने का न्योता मिला है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने बीजेपी को सरकार बनाने का न्योता दिया है। राजभवन की ओर से बयान में कहा गया है कि बीजेपी प्रदेश की सबसे बड़ी पार्टी है और वह सरकार बनाने की स्थिति में है या नहीं, इससे राज्यपाल को अवगत कराया जाए। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने हाल ही में संपन्न विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरी बीजेपी के नेता देवेंद्र फडणवीस से पूछा है कि वे महाराष्ट्र में सरकार बनाने की इच्छा और क्षमता को लेकर उन्हें अवगत कराएं, क्योंकि चुनाव परिणाम के पंद्रह दिन बीत जाने के बाद भी अभी तक किसी पार्टी या गठबंधन ने प्रदेश में सरकार बनाने का दावा नहीं किया है। अब राज्यपाल ने अपने स्तर पर सरकार गठन की संभावनाओं को टटोलना शुरू कर दिया है। अयोध्या फैसले का भाजपा ने लिया श्रेय, तो विश्व हिंदू परिषद बोली ये तो शुरुआत है। जी हां, केंद्र सरकार ने जोर देकर कहा कि अयोध्या पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को किसी की हार या जीत के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। मगर सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर के मुद्दे पर प्रधानमंत्री narendra modi को कुछ हद तक श्रेय देने से नहीं चूकी है। पार्टी ने कहा कि उनका कार्यकाल सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा द्वारा जारी एक बयान में पार्टी ने कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi के नेतृत्व वाली राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन वाली सरकार के दौरान मंदिर का बड़ा मुद्दा सुलझ गया है। फैसले का स्वागत करते हुए बयान में कहा गया कि भाजपा राम मंदिर के निर्माण के लिए हमेशा प्रतिबद्ध रही है। पालमपुर संकल्प से आज तक भाजपा ने इस मुद्दे पर ईमानदार और सकारात्मक भूमिका निभाई है और अपनी सभी जिम्मेदारियों का निर्वहन किया है। अखिलेश यादव ने कहा, अयोध्या फैसले को ऐतिहासिक निर्णय के रूप में याद रखा जाएगा। जी हां, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का शायराना अंदाज में अपनी प्रतिक्रिया दी है। फैसले के बाद उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि जो फैसले फासलों को घटाते हैं वो इंसान को बेहतर इंसान बनाते हैं। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने शनिवार को सर्वसम्मति से दिए गए ऐतिहासिक फैसले में एक सदी से अधिक पुराने मामले का पटाक्षेप करते हुए अयोध्या में विवादित स्थल पर राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त कर दिया। इसके साथ ही कोर्ट ने कहा कि सुन्नी वक्फ बोर्ड को मस्जिद के लिए पाँच एकड़ वैकल्पिक जमीन दी जाए। शुभ मुहूर्त देखकर 2020 से शुरू होगा भव्य राम मंदिर का निर्माण। जी हां, अयोध्या में राम मंदिर के पक्ष में सुप्रीम कोर्ट की ओर से फैसला देने के बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सूत्रों का कहना है कि अगले साल 2020 से निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा। इसके लिए शुभ मुहूर्त देखी जाएगी। इस समय जिस जगह पर चबूतरे पर रामलला विराजमान है, वहीं बनने जा रहे मंदिर का गर्भगृह होगा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक ट्रस्ट के जरिए अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण होना है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से तीन महीने के भीतर ट्रस्ट गठित करने को कहा है।
अब इस ट्रस्ट में शामिल होने वाले चेहरों को लेकर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। राम मंदिर के सहारे अपनी खोई जमीन वापस पाने की उम्मीद कर रही है congress. जी हां, अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले से भले ही एक बहुत पुराने विवाद का अंत हो गया हो, लेकिन इसके जरिए congress अपने बारे में अल्पसंख्यक तुष्टिकरण की धारणा को तोड़कर बहुसंख्यक समाज में लोकप्रियता का ग्राफ एक बार फिर से बढ़ाने के अवसर के तौर पर देख रही है। शायद यही वजह है कि निर्णय आने के तत्काल बाद उसने विवादित स्थल पर मंदिर निर्माण का खुलकर समर्थन किया है। मुख्य विपक्षी पार्टी को लगता है कि कोर्ट के फैसले के बाद अब उस मुद्दे का पूरी तरह पटाक्षेप हो जाएगा जो दशकों से बीजेपी के लिए फायदे का मुद्दा रहा है। फैसला आने के बाद पार्टी के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने खुलकर कहा कि congress अयोध्या में राम मंदिर निर्माण की पक्षधर है। संजय राउत का तंज, कहा जो खानदानी रईस हैं वो मिजाज रखते हैं नर्म अपना, तुम्हारा लहजा बता रहा है तुम्हारी दौलत नई नई है। जी हां, शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा कि राम मंदिर किसी एक पार्टी की जीत नहीं है, शिवसेना की भी उसमें भूमिका रही है, जिसे जश्न मनाना है तो मनाए। राउत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि शिवसेना ने कभी व्यापार नहीं किया, मुनाफा नुकसान देखकर हम राजनीति नहीं किया करते, जो बड़ा पक्ष होता है उसे खुद दावा करना चाहिए। राउत ने कहा कि अगर कोई सरकार बनाने को तैयार नहीं है तो शिवसेना यह जिम्मा ले सकती है। congress राज्य की दुश्मन नहीं है, सभी पार्टियों की कुछ मुद्दों पर अलग-अलग राय हो सकती है। उन्होंने कहा कि अमित शाह एक मजबूत गृह मंत्री हैं, लेकिन दिल्ली में हुआ है वो गलत हुआ है। उद्धव ठाकरे आज विधायकों से मिलकर राज्य में चल रही स्थिति पर चर्चा करेंगे और उनकी बात सुनेंगे।